in this video we will learn about matter and states of matter matter in our surroundings जो कि class 9 का first chapter है तो सबसे पहले तो हम यह जानेंगे कि matter होता क्या है हमारे आस पास की मैं सारी जितनी भी चीज़ें हैं चाहे वो solid के form में हो या या फिर कोई other form में हो चाहे उसका shape कितना ही एक दूसरे से अलग हो या size अलग हो या छोटा हो बड़ा हो तो वो सब क्या है matter है यानि की पदार्थ है matter को हम पदार्थ कहते हैं हिंदी में जो की एक Sanskrit शब्द से बना हुआ है ठीक है तो अगर हम definition की बात करें पदार्थ की तो matter की definition होती है हम कह सकते है all the things around us that occupy space and have mass या फिर they have both mass and volume ओके तो मतलब क्या हर एक वो चीज जो स्थान गेरती है और जिसका अपना एक क्या होता है weight होता है suppose मैं आपको एक example से समझाती हूं एक table है और इस table में बहुत सारी चीज़ें रखी पड़ी है और इसमें बिल्कुल भी जगे नहीं है stable में कोई और सामान रखने की अब मेरे पास एक book है जो की मुझे इस table में रखनी है तो इसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा सामान हटाने पड़ेंगे और क्या करना पड़े यही किसकी जरुरत पड़ रही है स्पेस की जरुरत पड़ रही है तो यही इसी को क्या बोलते हैं मैटर बोलते हैं पुरानी टाइम पे जो एसींट फिलोसफर हुआ करते था हमारे तो उन्होंने मैटर को पांश पांश में जाने कि five forms में डिवाइड किया था उनका यह कह थे आपके air, earth, fire, sky and water, ठीक है, तो यह चोकी पांस थे तो इसलिए उन्होंने इसका नाम पंच तत्व रखा, बट, modern science में या आज के जो scientist हैं, तो उनके according, जो उन्होंने classification किया है matter का, तो वो two type से किया हुआ है, तो पहला classification उनका based on physical nature, ठीक है, और दूसरा है आपका chemical nature, physical nature का मतलब यहां पर इस चीज़ से है कि कोई भी चीज़ का हम जो classification करते हैं, वो उसका shape, size, या color देखके करते हैं, यानि कि outer appearance, यानि कि बाहरी आउरण उसका किस type का है, उस हिसाब से बात करते हैं, physical nature में, और chemical nature हम आने वाले chapters में पढ़ेंगे, तो उसके बाद आती है characteristics of matter, यानि कि matter के क्या-क्या lections होते हैं, और क्या-क्या character होते हैं, ठीके, तो जो first character है, वो है आपका, matter is made up of tiny particles, यानि कोई भी पदार्थ है, वो बहुत छोटे-छोटे करूं से मिलके बना होता है, चाहे वो एक chalk है, या फिर चाहे वो लकडी है, एक लकडी का bed है, तो ये क्या ह हैं, ये भी क्या है, आपके small-small particles, बहुत छोटे-छोटे करूं से मिलके बना है, और एक chalk जो है, वो भी क्या है, छोटे-छोटे करूं से मिलके बना होता है, उसके बाद जो next है, particles of matter have space between them, ठीके, जो matter होता है, matter के करूं के बीच में, क्या होता है, space मिलता है, एक जगे होत है, ठीके, इसको मैं आपको example कितरों समझाती हूं, suppose, आपके, आपने एक glass लिया, और इसमें water लिया, या कोई भी ऐसा liquid ले लिया, या water ही ले लिया, ठीके, तो आपने क्या किया, यहां पे आपके पास एक ink थी, तो आपने वो ink कहां डाल दी, इंक की एक drop आपने water में डाल दी, जैसी आपने drop को water में डाला, तो आपने देखा कि जो आपका water साधा water था, उसका color change होके क्या हो गया है, blue blue हो गया है, वो क्यों हो आप blue blue, क्योंकि जो liquid था, liquid में क्या था, liquid के जो कन थे, उनके बीच में क्या था, space था, जिसकी वज़े से क्या हुआ, वो जो blue drop था, व है, ओके, तो next, तो third वाली property है, या third वाला characteristics है, वो है आपका particles of matter are continuously moving, ठीक है, तो जो matter के particles होते हैं, वो अपस में क्या करते हैं, movement करते रहते हैं, तो movement करते रहते हैं, तो इसका मतलब होता है कि, suppose आपकी, जैसे particles अपने आप movement करते हैं, तो उससे क्या होता है, एक energy निकलती है, energy निकलती है, तो उस energy को हम क्या कहते हैं, उस energy को बोलते है, kinetic energy, या फिर उसको हिंदी में बोलते हैं, गतिस उर्जा, ठीक है, तो ये गतिस उर्जा क्या होती है, कि जा भी temperature बढ़ाऊगे आप किसी चीज का, तो ये गतिस उर्जा भी उतनी ही बढ़ती रहती है, तो ग डूप यांगरवट्त्ज जला दी ठीक है तो आपके जो इस रूम के जिस रूम पर आमें धूप अगरवट्ट्ज जलाई है उस रूम के जो बगल रूम है उसे बाहर का जो रूम है तो अगरवत्ती का धुमा उस बाहर के रूम पे भी पहुंच जाता है ठीक है तो वह इसलिए पहुंचता है क्यूंकि उसके पार्टिकल्स जो धूप अगरवत्ती है वह क्या है गैस है गैसियस फॉर्म में तो उसके पार्टिकल्स क्या होते हैं मूफ करते हैं और तो मूफ करते कहां पहुद जाते हैं दूसरे रोम पर भी पहुद जाते हैं तो जो इक काइनेटिक एनरजी है वो सब से जढ़ा जो होती है वहती आफी की गैसियस फॉम में ठीक है और उसके बाद लिक्वीड में मिलती है जा सोघ सİ eta में ठीक है तो अभी एक और चीज में आपको बता देती हूँ, जो कि नीचे पेले मैंने बताया है, आपको इसके नीचे में लिखा हुआ है, वो है आपका diffusion, diffusion एक वर्ड आता है, तो इसका मीनिंग क्या होता है, जो कि मैंने आपको थोड़ा बताया, example के थूँ, तो diffusion होता है, particles moves from high concentration to lower concentration, यानि कि जो कन होते हैं matter के, वो कहां से जाते हैं, high concentration से, किस तरफ की और move करते हैं, lower concentration की तरफ move करते हैं, तो इसी को क्या बोलते हैं, diffusion की process बोलते हैं, और इसका example मैंने आपको ये धूप अगरवत्ती वाला बता दिया है, ठीक है, तो आपको समझ में आ रहा होगा particles of matter attract each other, ठीक है, तो particles, जो matter के particles होते हैं, जो matter के कर्ण होते हैं, वो तो छोटे-छोटे कर्णों से मिलके बना होते हैं, आपको पता है, space भी होता है, वो भी हमने पढ़ लिया, move करते हैं, ये भी पढ़ लिया, और क्या होता है, वो particles क्या करते हैं, एक दुसरे को अपनी त या फिर आप लोहे के एक डंडी है आपके पास तो उस लोहे की डंडी को अगर आप क्या कर सको तोड़ना चाह रहे हो यहां से भी खीच रहे हो और यहां से भी खीच रहे हो और दोनुं साइट से खीचना चला तो आपको लगता है कि क्या वो आप अलग कर पाओगे या ब्र करती है कि particles of matter attract each other तो diffusion हमने पढ़ लिया है हम बाद आती है states of matter तो matter three states में मिलता है वैसे तो matter five states में matter की five states होती है बर जो हम लोग पढ़ते हैं जो आपकी मानी हैं वो हैं आपकी three states फर्स्ट हो आपका हो गया solid दूसरा liquid और gas जो चौथी होती है एक होती है plasma और जो फिफ्थ होती है वो होती है बोस ironstein condensate ठीक है जो हम सिर्फ इन तीनु चीज़ों के बारे में कहेंगे इसका मैंने आपको बस थोड़ा सा यहां पर डाइग्राम के according दिखा देखो यह होगी solid यानि कि कोई भी ठोस चीज जो है वह है solid और liquid आप तरल fluid के form में होती है वह होती है liquid और gaseous तो फिर आप समझते ही है solid को पहले solid की क्या properties होती है फिर liquid की पढ़ेंगे और फिर gas को समझेंगे ठीक है तो आपका जो first state जो है हम लोग पढ़ेंगे वह है solid state तो solid state में क्या होता है कि उसका क्या होता है definite shape होता है and fixed volume जब ही मैं आपको एक समझा रही हूं तो उस ताइम पे आप अपने दिमाग में एक चीज़ रख लिज़े कोई भी solid स्काइर बन जाएगा या रेक्टेंगल वाला स्काइर बन जाएगा या स्काइर वाला रेक्टेंगल बन जाएगा नहीं ठीक है तो उसका definite shape है और उसका वॉल्यूम है या उसका उसका एक क्या है अपना एक proper weight है अब इसको आप suppose कहा टेबल पे रखो तो भी इतना ही रहने ठीक है तो दूसरा आपका आता है इसमें वो है आपकी have negligible compressibility यानि की compressibility मतलब की उसको दबाने की शमता जो है अब उसके particles इसका reason क्या है उनकी particles क्या होते है solid के काफी closely packed होते हैं बहुत बहुत ज्यादा closely close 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 होते हैं तो अब क्या है उनके बीच में space कम है तो अब अगर आप उसको यहां से force लगा के और यहां से force लगा के दबाने की कोशिश करोगे तो क्या वो compress हो पाएंगे नहीं वो compress नहीं हो पाएंगे तो इसमें क्या होते हैं बहुत शून के बराबर होती है compressibility जब हम इसको दबाते हैं तो यह compress नहीं होते हैं अगर आप देखो suppose आप मै सकते ह्यों उसके बाद आता है hCC inter-molecular space ठीक है रिंटर-molecular space मैंने पहरे बिजाम्पल बता रहेां नहीं की इंटर-molecular space या तो इनके intermolecular space की बात होगी उसके बात बात आती है kinetic energy की बात ठीक है तो kinetic energy भी क्या होती है इसमें बहुत कम होती है अब क्यों होती है kinetic energy कम क्योंकि मैंने बभी अब भी diffusion में बता है था कि वहाँ पर क्या होते हैं अगर freely particles हैं तो वह बहुत जल्दी जल्दी से क्या हो जाते हैं ठीक है क्योंकि बहुत दूर दूर होते हैं उनमें क्या होती है intermolecular space होता है अब जब की ठोस में तो ऐसा होता है नहीं बहुत दूर बहुत नजदिक नजदी क्या होते हैं particles ऐसे होते हैं तो इसलिए kinetic energy भी ज़्यादा नहीं हो पाती जो की kinetic energy सबसे ज़्यादा होती गैस में और उसके बाद liquid में then solid में उसके बाद जो last property है solid की हो है आपकी solid may break under force but it is difficult to change the shape so they are reset ठीक है इसका मतलब हुआ कि solid को हाँ आप अगर force लगाते हो तो वह क्या होगा उसका shape तो change नहीं हो सकता है बट क्या है कि उसका change shape तो नहीं हो तो पर हाँ जरूर तोट सकता है force आपके पास से कोई लकड़ी है है और आप क्या कर रहो है तोह से तोट रही हो इस उसमें sauce रगारहे हो तो इसका to change नहीं होगा बलकि क्या होगा यहाँ से लगव अलग हो जाएगी और यह lot ह lado कि यहानि कि वो तोड़ जाएगां बट फिर भी इसका शेप यह नहीं नहीं फाएगा ठीक है उसके बाद रहे हो आपका वह आपका liquid state में आपने हैं आप देखो लिक्विट स्टेट क्या होता है müsste हिए थो जो volume होता है वो fixed होता है इसका मतलब next में clear हो जाएगा देखो क्या है they take up the shape of the container in which they are kept मतलब क्या हुआ देखो अभी आप मैंने बोला liquid है तो आप अपने दिमाग में सोचो एक water है ठीक है तो water है यहाँ पर आपके पास एक glass ठीक है अभी आपने इसको कहां डाला है glass में डाला है तो इसमें किसका shape ले लिया है glass का shape ले लिया है ठीक है अब थोड़ी देर बाद इसी चीज़ को आप एक bucket में इसी water को इतना ही पानी ज्यादा नहीं कुछ कम नहीं इसी पानी को आप एक bucket में डाल दोगे तो यह उस time पर क्या कर लेगा bucket का shape ले लेगा और या फ bucket में होगा feel होगा उसका weight उतना ही bottle में भी feel होगा उतना ही glass में भी feel होगा ठीक है तो यह तो clear हो गया अब है liquids flow and change shape so they are not rigid but can be called fluid ठीक है तो change अपना shape कर लेता है बट वो रिजट नहीं है ठीक है तो इसलिए उसको बोलते है है फ्लूड फ्लूड मेंस होता है एक तरल पदार्थ ठीक है अब next है कि have greater space each other as compared to particle in the solid state ठीक है तो solid state में तो क्या था मैं हमने पढ़ा था कि बहुत नजदीक-नजदीक होते हैं particles तो इसलिए उनके बीच में space काफी कम होता है बट इसमें क्या होता है कि as compared to solid सब्सक्राइब के मूकाबले इसमें क्या होता है चिंडा एतना उसमें था किस में हम इतना था तो लिक्विड में क्या होता है थोड़ा सा ज्यादा होता है किसके comparison solid के comparison अस में उसके बाद बात आती है आपकी कि सकी इंट्र और मिग जो जगह होती है इसका मतलब हिंदी में होते हैं अन्तरा आणविक जो स्पेस मींस होता है जगह वह बहुत थोड़ा ज़्यादा होती है किसके ठोस के comparison gasses में क्या होता है कि नाइधर फिक्सट वॉल्यूम नोर फेक्स्ट से यानि कि ना तो इसका क्या होता है फिक्स्ट वॉल्यूम होता है और नहीं इसका फिक्स्ट शेप होता है ठीक है मितलब कि ना इसका प्रॉपर एक वेट होता है फिक्स वेट होता है और नहीं इसका कोई शेप होता है ठीक है अब देखो हाई कम प्रेसिवलेटी होती है इसमें क्या होती है इसमें क्या ह है reason किया उसके पीछे particle उसके बहुत दूर है तो अब हम क्या कर सकते हैं इन को यहां से भी यहां से अगर लेके आए closely तो यह क्या हो सकते हैं प्रेस हो सकते हैं हम इसको दबा सकते हैं ठीक है तो जैसे इसका एक एक जैपल तो मैं आपको बता दू हम लोग ऐसे से यहां होता है है तो हिसके यहाँ यहां करना हम जाते हैं यहां प्रेस करके क्या की जाती है इसके अंदर डाली जाती है जिससे खाना बनता है तो वो भी क्या है क्यों कैसे भरा जा रहा है क्योंकि इसकी क्या है high compressibility है किसमें gas में ठीक है और इसका हमने discuss करी लिया है कि diffusion बहुत जल्दी होता है इसमें वो अगरबती वाला धूप वाला जो मैंने example दिया वो diffusion का ही था औ है और इसमें much intermolecular space है यहां पर much intermolecular space present रहता है फिर है दला लास्ट वन इस पार्टिकल्स मूव अबाउट रैम्डम्ली एच हाई स्पीड जो की जो पार्टिकल्स होते हैं जो उसके कन होते हैं गैस के तो यह क्या करते हैं रैंडम्ली मूव करने लगते हैं कहीं किसी भ कि डिरेक्शन में मूव करने लगते हैं और बहुत हाईली मूव करते हैं क्योंकि फ्रीली मूव करते हैं क्योंकि intermolecular space होता ही है ठीक है और बहुत ही सब्सक्राइब करते हैं और गैसे के जो पार्टिकल्स होते हैं या जो कन होते हैं वह फ्रीली घूमते रहते हैं ठीक है आई होब आपको में एक्स्प्रेशन समझ में आई होगी